ईडी का एक और बड़ा एक्शन, फिर मिला नोटों का अंबार। पहले पूजा सिंघल, छवि रंजन, वीरेंद्र राम, धीरज साहू और अब जहांगीर आलम। नेता अफसरों के करप्शन का कनेक्शन। ये तमाम हेडलाइंस बीते दो दिनों से छोटे बड़े न्यूज़ चैनलों में चल रही है, क्योंकि ranchi में एक बार फिर से नोटों की गड्डियों का ईडी ने खुलासा किया है। लेकिन किसके हैं ये 40 करोड़ रुपए और कौन है एक आम सा नौकर जहांगीर आलम, जो पहनता है 5000 की टी शर्ट लेकिन चलाता अब भी स्कूटी ही है। जहांगीर आलम कोई और नहीं बल्कि jharkhand सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के पर्सनल सेक्रेटरी संजीव लाल का नौकर है। बीते दिनों ईडी की टीम जहांगीर आलम के ranchi स्थित आवास समेत कुल 9 ठिकानों पर छापेमारी के लिए पहुंची। रेड के दौरान पता चला कि 500-500 की एक गड्डियां अलग-अलग कूट के डब्बों, पॉलिथीन और कपड़े के थैलियों में भर कर रखे हुए थे। इन्हें देखकर तो ऐसा ही लगता है कि ये सारे रुपए कमीशन के हैं, क्योंकि रुपयों का बंडल सजा कर नहीं रखा गया है। जैसे और जिस स्थिति में कैश आया उसे उसी स्थिति में रख दिया गया। किसी ने पेपर में लपेट कर रुपए दिए तो किसी ने झोले में भरकर। रुपए इतने ज्यादा थे कि सिर्फ बंडल मिलाकर रख दिया जाता था, नोटों की गिनती नहीं की जाती थी। लेकिन जब ईडी की रेड पड़ी तो गिनती भी शुरू हुई। पैसे इतने कि नोटों को देखकर मशीन भी हैरान रह गई। बक्से भरते गए, 6 और बक्से मंगाने पड़ गए। कुल मिलाकर 12 बक्सों में इस करोड़ों की संपत्ति को जब्त कर लिया गया। इसके अलावा मेन रोड के पीपी कंपाउंड स्थित तेजस्विनी अपार्टमेंट में बिल्डर मुन्ना सिंह के फ्लैट से ईडी द्वारा करीब 3 करोड़ रुपए बरामद किए गए। मुन्ना सिंह मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल के करीबी बताए जाते हैं। वहीं डोरंडा इलाके में कॉन्ट्रैक्टर राजेश सिंह के यहाँ छापेमारी के दौरान 1.5 करोड़ रुपए मिले। आपको बता दें कि जहांगीर आलम और उनके मालिक यानी कि आलमगीर आलम के पर्सनल सेक्रेटरी संजीव लाल को ईडी गिरफ्तार करके 6 दिनों के रिमांड पर पूछताछ के लिए ले गई है। आज ईडी की टीम संजीव लाल के साथ सचिवालय पहुंची। एफपीपी भवन में मौजूद ग्रामीण विकास विभाग के जिस कमरे में संजीव लाल बैठते थे वहीं उन्हें ले जाया गया है। खबर बनाए जाने तक बताया गया कि ईडी की टीम वहां भी कागजात खंगाल रही है। इसके साथ ही जानकारी मिली कि संजीव लाल को सस्पेंड करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सीएम champaisoren से सहमति मिलते ही उनके सस्पेंशन से संबंधित अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। लेकिन ईडी को इस अकूत संपत्ति का पता कैसे चला और किस मामले में ये कार्रवाई की गई है, तो आपको जानकर हैरानी होगी कि इस अकूत संपत्ति का खुलासा महज 10,000 के रिश्वतखोरी से हुआ है। वही 10,000 की रिश्वत जिसके वजह से jharkhand विकास विभाग के चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम ईडी के जाल में फंस गए थे और फंसे ऐसा कि सीधे जेल की रोटी खाने को मजबूर है।
दरअसल साल 2019 के नवंबर महीने में एसीबी ने वीरेंद्र राम के सहयोगी जूनियर इंजीनियर सुरेश प्रसाद वर्मा को एक ठेकेदार से दस हजार रुपए रिश्वत लेते पकड़ा था। हालाँकि सुरेश वर्मा ने ठेकेदार से कथित तौर पर एक लाख रुपए की रिश्वत मांगी थी। जिस वक्त सुरेश वर्मा रिश्वत लेते पकड़े गए थे, वह जमशेदपुर में वीरेंद्र राम के मकान में रहा करते थे। वीरेंद्र राम तब ग्रामीण विकास विभाग के चीफ इंजीनियर थे। सुरेश वर्मा के घर से दो करोड़ रुपए से ज्यादा की नकदी बरामद की गई थी। तब सुरेश वर्मा ने दावा किया था कि ये पैसे वीरेंद्र राम के हैं और ये पैसे उनके रिश्तेदार ने रखने को दिए हैं। फिर वीरेंद्र राम ईडी की जद में आ गए, क्योंकि मामला मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ चुका था। ईडी ने बीते साल फरवरी महीने में वीरेंद्र राम के 24 ठिकानों पर छापा मारा था। इनके ठिकानों से 30 लाख रुपए नकद के अलावा डेढ़ करोड़ रुपए के जेवरात मिले थे। इसके अलावा ईडी को उनके 100 करोड़ रुपए से भी अधिक की चल अचल संपत्ति के बारे में पता चला था। रेड में मिले दस्तावेजों के आधार पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। इस मामले में छानबीन के दौरान ईडी को ये बात मालूम पड़ी थी कि वीरेंद्र राम टेंडर के बदले तीन दशमलव छह प्रतिशत कमीशन लेता था। इसमें से अकेले डेढ़ प्रतिशत कमीशन की राशि वरिष्ठ अधिकारियों और नेताओं में बंटती थी। जब इस बारे में उनसे पूछताछ की गई तो वीरेंद्र राम ने खुलासा किया कि संजीव लाल ने साल 2022 में करोड़ों रुपए कमीशन के तौर पर लिए। तब से ही संजीव लाल ईडी की रडार पर थे। अब जाकर उन पर कार्रवाई की गई है। रिमांड पिटीशन में कोर्ट को जानकारी देते हुए ईडी ने बताया है कि संजीव लाल प्रभावशाली लोगों के संरक्षण में टेंडर मैनेज करता था, इंजीनियर से मोटी रकम वसूलता था, कमीशन सरकार में ऊपर तक पहुंचता था। ग्रामीण विकास विभाग के नीचे से लेकर ऊपर तक के बहुत से अधिकारी कर्मी इस टेंडर कमीशन के नेटवर्क का हिस्सा रहे हैं। कमीशन का पैसा ज्यादातर समय कैश के रूप में लिया जाता था, जिसे आगे की प्रक्रिया में सफेद किया जाता था। पिछले साल गिरफ्तारी के बाद वीरेंद्र राम ने ईडी को दिए बयान में बताया कि रिश्वत का पैसा मंत्री जी के घर पहुंचाया जाता है। ये पहली बार था जब मंत्री आलमगीर आलम का नाम सामने आया था। यानी दस हजार की रिश्वत की गुत्थी को सुलझाते सुलझाते ईडी अब जाकर 40 करोड़ रुपए के नोटों के पहाड़ तक पहुँची है और ईडी ने इसी मामले में कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए ये सबसे बड़ी कार्रवाई की है। मिली जानकारी के अनुसार जहांगीर आलम के जिस आवास पर ईडी की रेड पड़ी और करोड़ों की संपत्ति बरामद हुई, उस आवास की चाबी संजीव लाल के पास ही रहती थी। ये फ्लैट सिर्फ इसलिए खरीदा गया था ताकि अवैध रूप से कमाए गए पैसे को सुरक्षित रखा जा सके। और तो और संजीव लाल ने जहांगीर आलम के नाम पर एक गाड़ी भी ले रखी है, जिसे ईडी ने जब्त कर लिया। अब जरा संजीव लाल की बात की जाए तो जैसा कि हमने आपको बताया कि वह चार सालों से ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के पर्सनल सेक्रेटरी हैं।
लेकिन कुछ रिपोर्ट्स ये दावा करते हैं कि संजीव लाल का रसूख ऐसा था कि सरकार किसी भी पार्टी की क्यों ना हो, वे हमेशा क्रीम वाली पोस्ट पर भी रहे हैं। संजीव लाल ranchi में डीटीओ के पद पर भी रह चुके हैं। आलमगीर आलम के पर्सनल सेक्रेटरी बनने से पहले वे भाजपा की सरकार में मंत्री रहे सीपी सिंह के पीएस थे। और जहां तक बात है जहांगीर आलम की, तो बताया जाता है कि वह मूल रूप से चतरा जिले का रहने वाला है। साल 2009 में यहां मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर काम करने के दौरान ही उसकी जान पहचान संजीव लाल से हुई थी। संजीव लाल तब चतरा जिले के पत्थलगड़ा के बीडीओ थे। वहीं से दोनों की दोस्ती प्रगाढ़ होती चली गई। इसके बाद संजीव लाल जहां कहीं भी रहे, जहांगीर से उसकी दोस्ती बनी रही। ईडी ने अपने रिमांड पिटीशन में बताया है कि संजीव लाल और उनके नौकर जहांगीर आलम ने मिलकर अवैध कमाई से अकूत संपत्ति अर्जित की है। अब ईडी पता लगा रही है कि इन दोनों ने कहां-कहां प्रॉपर्टीज बनाई है। दोनों को रिमांड पर इसलिए लिया गया है ताकि अन्य वरिष्ठ सरकारी पदाधिकारियों सहित वैसे अन्य लोगों की भूमिका का पता लगाया जा सके जो कमीशन के जरिए करोड़ों रुपए के इस अवैध कमाई के खेल में शामिल रहे हैं। और जब इन सबका तार मंत्री आलमगीर आलम से जुड़ना शुरू हुआ तो उन्होंने पल्ला झाड़ते हुए साफ कर दिया कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी नहीं। संजीव लाल को उन्होंने अनुभव के आधार पर पर्सनल सेक्रेटरी रखा था। इससे पहले वह दो और मंत्रियों के पर्सनल सेक्रेटरी के रूप में काम कर चुके हैं। वह सरकारी अधिकारी हैं। अब आपको ये भी बता दें कि जहांगीर आलम के यहाँ से केवल करोड़ों के कैश और गहने जेवर ही नहीं बल्कि कुछ संदिग्ध चीजें भी मिली है। दरअसल ईडी ने राज्य के मुख्य सचिव को सीक्रेट लेटर लिखकर कार्रवाई करने को कहा था। तब मुख्य सचिव ने ईडी के पत्र का संज्ञान लेते हुए ग्रामीण विकास विभाग के सचिव को कार्रवाई करने का आदेश दिया था। लेकिन जो लेटर ईडी राज्य के मुख्य सचिव के पास से होते हुए विभागीय सचिव के पास पहुंचा था, वह लेटर ईडी की कार्रवाई के दौरान जहांगीर आलम के पास पाया गया। वहीं बताया जा रहा है कि जहांगीर आलम के आवास से ईडी को ट्रांसफर पोस्टिंग कराने को लेकर कुछ दस्तावेज मिले हैं, जहां jharkhand कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नाम का जिक्र है। इन सबसे कहीं ना कहीं ये समझ में आता है कि ग्रामीण विकास विभाग में नेता अफसर से लेकर नौकर तक सबकी मिलीभगत है। लेकिन यहाँ सवाल ईडी पर भी उठता है, क्या ईडी घोटालों का खुलासा तभी करती है जब चुनाव नजदीक आ रहा है? क्या ईडी वाकई केंद्र सरकार के इशारे पर काम करती है? क्योंकि मोदी जी तो जहां कहीं भी जा रहे हैं बताते फिर रही हैं कि मोदी जी बड़ा माल पकड़ रहे हैं। ऐसे में तो लग रहा है कि रेड ईडी ने नहीं, मोदी जी ने मारी है। उन्होंने ही सारे घोटालों का खुलासा किया है। लेकिन मोदी जी को और भाजपा को कभी खुद के गिरबान में भी झांक कर देख लेना चाहिए। उनके खुद के सांसद विधायक भी दूध के धुले नहीं हैं।
अब इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Loktantra19 को Facebook पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना न भूलें। फिलहाल लेते हैं अलविदा, जोहार।